आई गाइस आज बारिस का सा मौसम है और अभी पांच बजने वाले हैं हम भी घर की तरफ निकलेगे देखिये मौसम कैसा हो रहा है अभी बारिस हुआ था थोड़ा बंद हो गया है अब ब्लांट दिखा देते हैं किस तरह का दिख रहा है बारिस होने के बाद अच्छा दिखता है कि प्लेन भी आ रही है कि यह संटिंग बोलते हैं संटिंग टेन इसमें माटिरियल लेकर जाएगी कुछ माटिरियल उदर से आया है उदर से कॉइल जाएगा कि देखिए कि सेंटर गवरों का प्लांट इसमें लोग रेस्पोंसिबिल नहीं है तामने कहां टॉलेट करने लग गया है आदमी जॉब पा लेता है लेकिन उतने के बाद भी इलिटेट बना रहता है क्या कहिएगा प्लांट में इस तरह का बहुत सारा ट्रेंच चलता रहता है इदर भी पूरा प्लांट में तो प्लांट का एक चोटा सा एक एरिया है को लोलेंग में हर जगहे यही ट्रेंच चलता है इदर से उधर सामाल ले जाने के लिए फुरा फ्लेंट चलता रहता है इसमें प्लेट है इसको प्लेट बोलते हैं यहां बनता है कोईल भी बनता है और कटिंग प्लेट भी बनता है देखिने कि अभी ट्रेन में यह कटिंग प्लेट आया है अभी इसमें अभी यहां से कॉईल जाएगा जब बैक में जा रहा है यहां से कॉईल इसमें लग जाएगा उसके बाद हम दिखाएंगे कौन सा मट्रीजल ट्रेन लेकर आएगी कि यहीं ट्रेल लेकर आएगी है कि कई गेज का प्लेट रहता है यह मोटा पफला जैसा जितना एम एम का प्लेट चाहिए उस तरह का मटीरियल है बैक में आ रहा है अभी यह संटेंग करके उधर से फिर आएगा फिर आगे की तरह पाएगा उधर से जो बोगी इसमें लग जाएगा लगाने के बाद फिर आगे आएगा फिर यह वहां तक डिपो तक पहुचाएगा वहां से फिर ट्रेल ले जाएगी इसको दूसरी और यह इंजन लोटकर इधर ही आजाएगा कि प्लांट का इंजन है यह रिल्वे का नहीं है कि वो करो इस्टिल प्लांट खरीद लिया है इनको जो टेन आ रही है अभी कि ओनली इंजन आ गया है लोटिंग के लिए उसको छोड़ दिया है अभी तो ओनली लोको आया है जब वहां लोटिंग हो जाएगा उसमें कोईल वगएरा तो फिर यह लोको दुबारा से आएगा हम अपनी लेब ओटी के सामने खड़यों के वीडियो मना रहे हैं यह हमारी लेब है हम यह से बनाए है थैंक यू वाचिंग वीडियो